मित्रों नमस्कार, मैं मयंक त्रिपाठी Nav Gyan Jyotish चैनल पर आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज शाम को सात बजे लगभग शुक्र देवता का जो गोचर है वह सिंह राशि में होने जा रहा है और जैसे ही शुक्र देवता सिंह राशि में प्रवेश करेंगे, गुरुदेव बृहस्पति और शुक्र का नौ पंचम योग बन जाएगा। मंगल देव का भी नौ पंचम योग गुरु के साथ बना हुआ है। मंगल का और शुक्र का कॉम्बिनेशन बन जाएगा। कुछ ऐसी महाभाग्यशाली राशियां हैं, इनको जो करना है इस पीरियड में कर डालना चाहिए, क्योंकि शुक्र आज सिंह राशि में जब जाएंगे तो यहाँ पर 6 अगस्त तक का इनका गोचर रहने वाला है। यानी कि लगभग जितने दिन मंगल यहाँ पर रहेंगे तो मंगल के साथ इनकी युति पूरा समय बनने वाली है। तो कौन सी वो भाग्यशाली राशियां हैं जिनके लिए यह सुखद योग बनने जा रहा है, आइए जान लेते हैं। राशियों के क्रम में जानकारी देंगे। सबसे पहले मेष राशि वालों की। अगर आपकी मेष लग्न है या मेष राशि है तो दोनों पर यह गोचर फल शुक्रदेव का लगा करके आप देख सकते हो। लेकिन ये ध्यान रखिएगा, अगर आपके पास लग्न कुंडली और चंद्र कुंडली दोनों ही नहीं है तो ऐसे में आपको चाहिए कि आप प्रचलित नाम के अनुसार इस राशिफल को समझें। शुक्र और गुरुदेव बृहस्पति का यह नौ पंचम योग मेष राशि वालों पर क्या प्रभाव डालेगा, आइए जानते हैं। तो मेष राशि में शुक्रदेव का मूवमेंट होने जा रहा है पंचम भाव में और गुरुदेव बृहस्पति आपके लग्न में बैठे हुए हैं। गुरु की दृष्टि रहेगी और साथ ही साथ मंगल के साथ इनकी युति रहेगी। इसका मतलब ये रहा, जो लोग प्रेमी जोड़े हैं उनको प्यार में निश्चित तौर पे इस अवधि में सफलता मिल जाएगी। और अगर प्रेम विवाह करना चाहते हो तो प्रेम विवाह के भी शानदार योग इस पीरियड में बनेंगे। यानी कि प्रेम के मामले में तो बड़ा बढ़िया रहेगा। लेकिन अगर विद्यार्थी हो तो भैया आप प्रेम के चक्कर में पड़िएगा मत, अन्यथा आपकी जो है शिक्षा में बाधा आएगी और पढ़ाई आपकी जो है चौपट हो जाएगी। तो आप तो प्रेमबाजी से कोसों दूर रहो तो अच्छा है। दूसरी चीज़, धनेश होकर के शुक्रदेव बैठने जा रहे हैं पंचम स्थान में और लग्नेश भी पंचम में रहेंगे। तो जो लोग नौकरी करते हैं या व्यवसायी हैं, किसी भी प्रकार का कोई भी काम है, तो लगभग इस अवधि में 45 दिन के आसपास आप जो भी काम करोगे उसमें हंड्रेड वन परसेंट आपको सक्सेस मिल जाएगी। भारी मात्रा में चारों तरफ से धन आता हुआ दिखाई पड़ेगा। कैरियर में ग्रोथ होगी, ऊंचाइयां मिलेगी, मान सम्मान मिलेगा। और अगर शेयर सट्टा वगैरह खेलते हो तो उसमें भी ज़बरदस्त तरीके से इस अवधि में सभी मेष राशि वालों को लाभ मिलता हुआ दिखाई पड़ेगा। मेष राशि वालों के लिए शुक्र का परिवर्तन करना और गुरु के साथ नौ पंचम योग बनाना और साथ ही साथ मंगल के साथ युति में बैठना, पैसे को लेकर के और कैरियर को लेकर के, व्यापार को लेकर के ज़बरदस्त ऊंचाइयां दिलाने वाला है। लेकिन विद्यार्थियों के लिए शिक्षा में गड़बड़ भी करने वाला है। बुद्धि पर युति बनने जा रही है तो कहीं ना कहीं भटकाव हो सकता है। तो अगर विद्यार्थी वर्ग भटकने लगें, उनका मन पढ़ाई में न लगे, तो उसके लिए ओम सूर्याय नमः या ओम आदित्याय नमः इस मंत्र का जप कर लीजिएगा, ताकि आपका बुद्धि इधर उधर न जाए, सीधे पढ़ाई की तरफ ही रहे। अब राशियों के क्रम में बात कर लेते हैं अगली राशि वृषभ की। तो वृषभ राशि में लग्नेश स्वयं होते हैं शुक्र देवता, और ऐसे शुक्र देवता मन पर आपके बैठने जा रहे हैं और मंगल के साथ युति बना करके बैठने जा रहे हैं। मंगल आपकी कुंडली में एक तरफ सप्तम के स्वामी होते हैं तो दूसरी तरफ मंगल के पास जो डिपार्टमेंट है वह अय्याशी का है, ऐश का है, बारहवें भाव का है। तो ऐसे में आपके लिए भी कुछ मामलों में तो ज़बरदस्त रहेगा, लेकिन कुछ मामलों में गड़बड़ रहेगा, क्योंकि एक तरफ मंगल और शुक्र की युति चौथे भाव में बनेगी, दूसरी तरफ गुरुदेव बृहस्पति से इनका नौ पंचम योग है, और तीसरी मंगल शुक्र एक साथ हैं और ठीक सामने शनि महाराज भी विराजमान हैं, वो भी पीछे नहीं है। तो यह जो जमावड़ा आपके चौथे भाव पे बनने जा रहा है, तो इस पीरियड में आपके भी मन में भटकाव के प्रबल योग दिखाई पड़ रहे हैं। अगर विद्यार्थी आप हैं तो निश्चित तौर पे मानिए इस समय आपका पढ़ाई से मन भटक सकता है, इसका ध्यान रखिएगा। हालांकि मैं अभी उपाय भी बता रहा हूं, लेकिन अगर आप व्यवसायी हैं, व्यापार इस पीरियड में आपका बढ़िया चलेगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। और कोशिश करिएगा इस पीरियड में बॉस उच्च अधिकारी से ज़्यादा बवाल मत करिएगा, बना करके रखिएगा तो आपके लिए अच्छा है। वैसे आर्थिक लाभ के लिए आपके लिए भी यह गोचर बढ़िया बना हुआ है। चौथे भाव पे शुक्र का मूवमेंट है, दिशा बल लेकर के बैठेंगे, गुरु की दृष्टि में बैठेंगे, तो ऐसे में स्वास्थ्य तो आपका बढ़िया रहेगा, कैरियर भी आपका बढ़िया चलेगा। लेकिन जो लोग नौकरी कर रहे हैं वो थोड़ा बॉस उच्च अधिकारी से यदि बना के रखेंगे तो उनके लिए ठीक रहेगा।
विद्यार्थियों के यदि शिक्षा में भटकाव आता है तो ऐसे में बुध देवता के मंत्रों का आप जप करिएगा तो आपके लिए स्थितियां अनुकूल बन जाएंगी। और साथ ही साथ जो लोग शेयर वगैरह में पैसा निवेश करते हैं इस पीरियड में उनको चाहिए थोड़ा संभल करके निवेश करें तो अच्छा है। वैसे आपके लिए भी यह गोचर बढ़िया है, इसका आप लाभ ले सकते हैं। इसके बाद राशियों के क्रम में जानकारी देंगे अगली राशि मिथुन की। अगर आपकी चंद्र राशि मिथुन है तो शुक्र देवता का जो गोचर है वह होने जा रहा है तीसरे स्थान पे। मंगल के साथ इनकी युति बनेगी। आपकी कुंडली में शुक्र देवता बारहवें के मालिक होते हैं और गुरुदेव बृहस्पति की दृष्टि में जा रहे हैं। आपके लिए यह गोचर 45 दिन का बहुत ही जबरदस्त होने वाला है, क्योंकि गुरु की दृष्टि में शुक्र रहेंगे और ये पंचमेश होते हैं। तो पहली चीज, शुक्र का तृतीय भाव में गोचर करना एक तरफ तो आपके एनर्जी लेवल को भी बढ़ाएगा, तो दूसरी तरफ विद्यार्थियों के लिए आपके लिए भी भटकाव की स्थिति यहाँ पर बनते हुए दिखाई पड़ रही है, क्योंकि ये शिक्षा के स्वामी होते हैं। और दूसरी चीज़, पंचम भाव पर भी राहु का प्रभाव पड़ रहा है, जिसके फलस्वरूप विद्यार्थियों के लिए तो निश्चित तौर पे उठापटक वाली स्थिति रहेगी, यानी कि जब आप ज़्यादा थोड़ा मेहनत करोगे तभी आपको मन मुताबिक रिजल्ट मिलता हुआ दिखाई पड़ेगा। वैसे अगर आर्थिक दृष्टिकोण से देखें तो आपके लिए भी यह शानदार योग बना हुआ है। मंगल शुक्र की युति बनने जा रही है आपके तृतीय भाव में, जिसका आपको लाभ मिलेगा। कहीं कोई नुकसान वाली बात नहीं है, तो आपको घबराना नहीं है। खाली विद्यार्थी यदि हो तो शुक्र देव के मंत्रों का अधिक से अधिक जप करिएगा। ना ज़्यादा कर पाइएगा तो इकतीस या इक्यावन बार ही कर लीजिएगा, ताकि आपको फ़ायदा और भी ज़्यादा मिलता रहे। इसके बाद राशियों के क्रम में जानकारी देने जा रहे हैं अगली राशि कर्क की। यदि आपकी चंद्र राशि कर्क है तो शुक्र देवता आपकी कुंडली में आयेश होते हैं। आय भाव इनके पास होता है, इच्छा पूर्ति का भाव होता है, और वहीं पर दूसरी तरफ शुक्र देवता के पास चौथे भाव का भी डिपार्टमेंट है। ऐसे शुक्र देवता जब धन भाव पे भैया बैठेंगे तो जाहिर सी बात है बेशुमार धन दौलत पैसा रुपया चारों तरफ से बौछार आपके ऊपर होने वाली है, पैसा जबरदस्त तरीके से आएगा। मंगल के साथ युति इनकी है, मंगल पंचमेश और कर्मेश हो करके इनके साथ युति बनाएंगे, गुरुदेव बृहस्पति की दृष्टि में रहेंगे। तो यहाँ पर भी शुक्र को और मंगल को ज़बरदस्त पावर मिलेगा। तो जो 45 दिन का समय है, सभी कर्क राशि वालों के लिए पैसे को लेकर के बहुत बढ़िया रहने वाला है। इस पीरियड में आपको परिवार का सहयोग भी मिलेगा और जो लोग वाणी से संबंधित किसी भी प्रकार का काम करते हैं उनको भी ज़बरदस्त तरीके से लाभ मिलता हुआ दिखाई पड़ेगा। चाहे नौकरी करते हो चाहे व्यापार करते हो, पैसा ज़बरदस्त तरीके से आएगा। कार्य क्षेत्र से प्रबल रूप से लाभ मिलने के प्रबल योग बने हुए हैं। तो आप तो महाभाग्यशाली राशि में से एक हो। अगर सभी राशि कैलकुलेट करें तो कर्क राशि वालों के ऊपर शुक्र देवता की अपार कृपा होने वाली है। यह 45 दिन आपके लिए धन के विषय में महाभाग्यशाली रहेंगे। लेकिन ध्यान रखिएगा, अगर विद्यार्थी हो तो आपकी कुंडली में भी थोड़ा संघर्ष के योग दिखाई पड़ रहे हैं, क्योंकि पंचमेश होते हैं आपकी कुंडली में मंगल देवता और चतुर्थ के स्वामी मन के स्वामी होते हैं शुक्र देवता, और जब इनका वाणी स्थान पे गोचर होगा, इन दोनों का कॉम्बिनेशन रहेगा तो कहीं ना कहीं बुद्धि में थोड़ा बहुत भटकाव बन जाता है। तो ऐसे में जो विद्यार्थी वर्ग हैं उनको उपाय करने की आवश्यकता पड़ जाती है और उपाय में बजरंग बाण या हनुमान चालीसा एक बार पाठ करें। अगर इतना नहीं कर सकते हैं तो ओम श्री राम दूताय नमः इस मंत्र का कम से कम 21 या 31 बार आप जप कर लें, ताकि पढ़ाई में आपके विघ्न उत्पन्न न हो। वैसे यह शुक्र का जो परिवर्तन करना है, यह आपके कैरियर में ग्रोथ दिलाने वाला, व्यापार को बढ़ाने वाला और विशेष रूप से धन की वृद्धि करने वाला रहेगा। तो आप महाभाग्यशाली राशि में से एक हो। इसके बाद चर्चा करेंगे राशियों के क्रम में अगली राशि, वह बन जाती है सिंह। सिंह राशि में लग्न पर यह युति बनने जा रही है। आपके कुंडली में मंगल देवता भाग्य के स्वामी होकर के लग्न पे बैठे हैं, यानी कि ज़बरदस्त तरीके से भाग्य आपका इस पीरियड में बढ़ेगा। दूसरी चीज़, शुक्र देवता का भी आज शाम से गोचर हो जाएगा। इसका मतलब ये रहा, शुक्र आपकी कुंडली में तृतीयेश और द्वादशेश और दशमेश होते हैं, यानी तृतीय भाव का और दसम भाव का डिपार्टमेंट लेकर के आपके लग्न पे शुक्र मंगल बैठेंगे, गुरु के द्वारा दृष्ट रहेंगे, शनि के सामने रहेंगे। इस पीरियड में अगर कार्य क्षेत्र की बात करें तो कार्य क्षेत्र आपका बढ़ने वाला है, चाहे आप नौकरी करते हो या बिजनेस करते हो, दोनों में ही भरपूर मात्रा में लाभ आपको मिलता हुआ दिखाई पड़ेगा।
इसमें कहीं कोई डाउट नहीं है। निश्चित तौर पे बेनिफिशियल रिजल्ट आपको मिलेंगे। और दूसरी चीज़, जिन लोगों के पास नौकरी नहीं है उनको हाथ धो धो करके पीछे पड़ जाना चाहिए इस पीरियड में। उनको नौकरी मिल जाने के योग बने हुए हैं और नौकरी पहले से अगर कर रहे हो तो उसमें उन्नति होते हुए भी इस अवधि में आपको निश्चित तौर पे दिखाई पड़ेगी। इस समय एनर्जी लेवल ज़बरदस्त तरीके से आपका बढ़ेगा, क्योंकि शुक्र तृतीयेश होकर के अपने स्थान से ग्यारहवें बैठे हैं। उधर गुरुदेव बृहस्पति की भी सीधे आपके पराक्रम भाव पर दृष्टि है, तो इस समय छोटे भाई बंधुओं का भी आपको सहयोग मिलेगा और कार्य व्यापार आपका ज़बरदस्त तरीके से बढ़ता हुआ दिखाई पड़ेगा। आपके कुंडली में कोई माइनस पॉइंट नहीं दिख रहा है, फिर भी यदि आप उपाय करेंगे तो और भी ज़्यादा अच्छे रिजल्ट आपको मिलेंगे। आपकी यदि सिंह राशि है तो आपको चाहिए गुरुदेव बृहस्पति के मंत्रों का जप जितना अधिक करोगे उतनी ही ज़्यादा लाभदायक स्थिति आपके लिए बनती हुई चली जाएंगी। अब राशियों के क्रम में जानकारी देंगे अगली राशि कन्या की। यदि आपकी चंद्र राशि कन्या है या लग्न कन्या है तो शुक्र मंगल की आज शाम से युति आपके बनने जा रही है बारहवें भाव में। बारहवें भाव में युति बनेगी। कुछ मामलों में तो बड़ा बढ़िया रहने वाला है, लेकिन कुछ मामलों में बड़ा गड़बड़ भी रहेगा। इस अवधि में गुरुदेव बृहस्पति की दृष्टि में यह युति बनने जा रही है शुक्र मंगल की, तो जो लोग विदेश जाना चाहते हैं उनके लिए तो ये गोल्डन पीरियड रहेगा। अगर वीज़ा नहीं लग रहा था तो वीज़ा आपका लग जाएगा, इसमें भी कोई डाउट नहीं है। साथ ही साथ अगर आप वाद विवाद वगैरह में घिरे हो तो उससे आपको निश्चित तौर पे छुटकारा मिल जाएगा, शत्रु आपके पराजित होंगे, भाग्य भी आपका ठीक ठाक साथ देता रहेगा क्योंकि शुक्र अपने भाग्य भाव से चौथे बैठेंगे। आर्थिक स्थिति भी आपकी ठीक ठाक रहेगी, बहुत अच्छी नहीं रहेगी। एक तरफ ये अपने धन स्थान से ग्यारहवें बैठने जा रहे हैं तो पैसा लगातार आपके पास इस अवधि में आता रहेगा, लेकिन माइनस पॉइंट ये है पैसा जितना आएगा उसी तेज़ी से खर्चा होता हुआ भी नज़र आएगा। खर्च आप कहाँ करोगे? घूमने फिरने पे, या तो यात्राओं पे आप धन का व्यय करोगे, और या तो लग्जरस लाइफ जीने पे आप जो है धन का व्यय करोगे। तो इस समय पैसा आपके पास आएगा, ये मत सोचिएगा कि ये खर्च भाव में चले गए तो पैसा नहीं आएगा, क्योंकि शुक्र एकमात्र ऐसे ग्रह हैं जो बारहवें भाव में बैठ करके व्यक्ति को धन खूब देते हैं। बाकी सारे ग्रह तो यहाँ पे जाके के गड़बड़ उत्पन्न करते हैं, लेकिन शुक्र यहाँ पे अच्छा फल देते हैं। और दूसरी चीज़, आपकी कुंडली में मंगल के साथ युति बनी हुई है और मंगल विपरीत योग बना करके बैठे हैं, तो इसका मतलब ये है कि आपके लिए भी गोचर अच्छा है, खराब नहीं कह सकते।
इसके बाद बात करेंगे अगली राशि, वह बन जाती है तुला। तुला राशि में स्वयं लग्नेश होकर के शुक्रदेव लाभ स्थान पर, यानी कि आपके इच्छा पूर्ति के भाव पर बैठने जा रहे हैं। आपके लिए यह गोचर सो सो है, बहुत ज़्यादा लाभप्रद नहीं है। हालांकि लग्नेश होकर के यहाँ पर बैठेंगे तो निश्चित तौर पे आपको फ़ायदा मिलता हुआ दिखाई पड़ेगा, लेकिन शनि के सामने हैं तो जिन लोगों की स्वास्थ्य पहले से गड़बड़ चल रहा है, कि कोई निगेटिव दशा उनकी चल रही है, तब तो दिक्कत उत्पन्न होगी। अदरवाइज़ अगर निगेटिव दशा नहीं चल रही है तो यह शुक्र का परिवर्तन जो है आर्थिक दृष्टिकोण से आपको समृद्ध बनाने आ रहा है। लगभग 40-45 दिन का जो समय रहेगा, इस पीरियड में आपको अगर कोई नया काम कारोबार शुरू करना है तो आप शुरू कर डालिए, निश्चित तौर पे आपके लिए लाभदायक स्थिति बनते हुए दिखाई पड़ेगी। इसके अलावा आपके लिए भी सुंदर यात्रा के योग बने हुए हैं। अगर इस अवधि में आप यात्रा करोगे तो यात्राओं से बड़ा अच्छा लाभ मिलता हुआ आपको दिखाई पड़ेगा। इसके अलावा आपको एक चीज़ और ध्यान रखनी चाहिए कि शुक्र देवता और मंगल देवता दोनों जो है ये आपके एकादश भाव में हैं, तो इस समय थोड़ा भैया नियंत्रण रखिएगा, अनाप शनाप संबंधों से आप बचिएगा तो आपके लिए अच्छा है। वैसे मंगल की दृष्टि पड़ रही है धन भाव पे, तो आर्थिक स्थिति ज़बरदस्त तरीके से आपकी मजबूत होने वाली है। अगर शेयर सट्टे में आप निवेश करते हो तो निश्चित तौर पे आपके लिए लाभदायक स्थिति बहुत ज़्यादा बनते हुए दिखाई पड़ेगी। उपाय के स्वरूप आप अपने लग्नेश को जितना अधिक मजबूत करते चले जाओगे उतना ही ज़्यादा फायदेमंद स्थितियां बनती चली जाएंगी। इसके बाद बात करते हैं अगली राशि, वह है वृश्चिक की। वृश्चिक राशि में जो शुक्र देवता का और मंगल देवता का युति बनने जा रही है या बनने जा रही है आपके दसम भाव में, और गुरुदेव बृहस्पति ये जो है आ, सीधे नौ पंचम का योग बनाएंगे, तो इस पीरियड में नौकरी करने वालों के लिए बड़ी गजब की स्थिति बनने जा रही है। अगर नौकरी आपके पास नहीं है तो आपको तो नौकरी मिलने के योग यहाँ पर दिखाई पड़ रहे हैं। आपको नौकरी मिलेगी और साथ ही साथ शुक्र देवता आपके कुंडली में हो जाते हैं सप्तमेश, और साथ ही साथ शुक्र के पास डिपार्टमेंट होता है आपकी कुंडली में द्वादशेश। तो इस समय यदि भटकोगे नहीं अपने लक्ष्य से तो नौकरी में निश्चित तौर पे आपको लाभ मिलेगा। नौकरी अगर पहले से कर रहे हो तो उसमें ऊंचाइयां देखने को मिलेंगी इस पीरियड में। लेकिन ये ध्यान रखिएगा, थोड़ा नियंत्रण अपने ऊपर रखिएगा, काम पर ध्यान दीजिएगा तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि अगर आप भटकाव करोगे यानी कि प्रेमबाजी के चक्कर में पड़ोगे तो आपको दिक्कत होगी। बाकी कहीं कोई दिक्कत नहीं है, आपके लग्न स्ट्रांग पोजीशन में बैठे हुए हैं। तो आपको चाहिए हनुमान चालीसा या बजरंग बाण एक बार प्रतिदिन जप करते रहो ताकि स्थिति और भी ज़्यादा अच्छी बनती चली जाए। इसके बाद बात करेंगे अगली राशि, वह पड़ जाती है धनु। धनु राशि में जो यह युति है वह बनने जा रही है भाग्य भाव पे। आपके लिए शुक्र का भाग्य भाव पे बैठना बहुत अच्छा योग नहीं दिखाई पड़ रहा है। आमदनी तो आपकी इस पीरियड में बढ़ेगी, पैसे के लिए तो यह गोचर बड़ा शानदार रहेगा, लेकिन आपकी कुंडली में ये षष्ठेश भी होते हैं, तो आपको शुक्र को मजबूत नहीं करना है। अगर नौकरी व्यापार कुछ न कुछ तो आप कर ही रहे होगे, जो कुछ कर रहे होगे उसमें लाभ तो आपको होगा, पैसा तो आपके पास आएगा। ये शुक्र यहाँ पर बुरा भी नहीं कर पाएंगे क्योंकि मंगल के साथ में बैठे हुए हैं और दूसरी चीज़ आपके लग्नेश की दृष्टि में है। लेकिन शुक्र की बजाय इस पीरियड में आपको चाहिए कि आप हनुमान चालीसा या गुरुदेव बृहस्पति का मंत्र ओम गुरुवे नमः या ओम ग्राम ग्रीम ग्रोम सह गुरुवे नमः, इस मंत्र का आप जप करो तो भाग्य में भी आपके चार चांद लग जाएंगे, पैसा तो आएगा ही आएगा, कार्य व्यवसाय में आपको लाभ मिलेगा। अगर इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम करते हो तो उसमें भी लाभ मिलेगा, और अगर इस अवधि में कुछ नया व्यापार आप डालोगे तो वहाँ पर भी ज़बरदस्त लाभदायक स्थिति बनते हुए दिखाई पड़ेगी। लेकिन आपको शुक्र को मजबूत नहीं करना है, शुक्र के ज़्यादा मंत्रों का जप नहीं करना है। या तो गुरु के मंत्रों का जप करें या मंगल देवता के मंत्रों का जप करें जो आपकी कुंडली में पंचमेश होते हैं, तो आपके लिए बेनिफिशियल रिजल्ट और भी ज़्यादा मिल जाने के योग बनेंगे। तो उपाय करिए और आगे बढ़िए। अब बात करेंगे अगली राशि मकर की। तो मकर राशि यदि आपकी है तो ऐसे में शुक्र देवता का और मंगल देवता का जो मूवमेंट है वह अष्टम भाव में होने जा रहा है। शुक्रदेव पंचमेश होकर के अष्टम भाव में बैठेंगे और दसमेश होकर के अष्टम भाव में बैठेंगे, तो इस समय विद्यार्थियों के लिए तो बड़ा शानदार रहेगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। और शुक्र थोड़ा पीड़ित रहेंगे क्योंकि मंगल के साथ रहेंगे, शनि की दृष्टि में रहेंगे और गुरु की और राहु की दोनों की ही इनके ऊपर दृष्टि जा रही है, तो आपके लिए बहुत अच्छा यह योग नहीं है।
हालांकि कर्म स्थान से एकादश हैं, विद्यार्थियों के लिए तो बढ़िया है, लेकिन शुक्र पीड़ित रहेंगे तो कार्य क्षेत्र में उठा पटक ना आए, इसके लिए आपको उपाय जरूर करना पड़ेगा लगभग 45 दिन तक, अन्यथा आप दिक्कत में आ सकते हो। उपाय क्या करोगे? ओम शुम शुक्राय नमः, या तो इस मंत्र का जप करो या ओम शुक्राय नमः इस मंत्र का कम से कम इस पीरियड में, कल शुक्रवार है, कल के दिन से आप शुरू कर दो, इक्यावन या 108 बार रोज जप करो ताकि शुक्र को बल मिले और कार्य क्षेत्र आपका न डगमगाए। आपके लिए यह गोचर बहुत अच्छा नहीं कह सकते हैं, तो भैया अगर उपाय करोगे तो ज़रूर लाभ मिलेगा। इसके बाद बात करेंगे अगली राशि कुंभ की। अगर आपकी चंद्र राशि कुंभ है या लग्न कुंभ है तो शुक्र देवता का जो मूवमेंट है वह होने जा रहा है आपके सप्तम भाव में, और सप्तम भाव में जब शुक्र देवता बैठेंगे तो कहीं ना कहीं आपके लिए थोड़ा स्थिति कुछ मामलों में ठीक रहेगी, लेकिन कुछ मामलों में आपके लिए भी गड़बड़ होते हुए दिखाई पड़ेगी। लग्नेश के ठीक सामने शुक्र और मंगल बैठेंगे और गुरु की दृष्टि में रहेंगे। शुक्र देवता भाग्य के मालिक हैं, भाग्य जबरदस्त तरीके से इस अवधि में आपका साथ देगा क्योंकि भाग्य स्थान से ग्यारहवें बैठेंगे और केंद्र में बैठेंगे, लेकिन थोड़ा पीड़ित रहेंगे तो और मंगल के साथ रहेंगे तो वैवाहिक जीवन में निश्चित तौर पे इस अवधि में उठापटक थोड़ी बहुत आपको देखने को मिलेगी, यानी पति पत्नी में कलह का वातावरण निश्चित तौर पे लगभग 45 दिन तक आपको थोड़ा बहुत बनता हुआ दिखाई पड़ेगा। लेकिन नौकरी और कार्य क्षेत्र आपका ज़बरदस्त तरीके से बढ़ने वाला है क्योंकि मंगल देवता भी यहाँ पर विराजमान हैं और ये दशमेश होकर के विराजमान हैं। तो ऐसे में अगर आप नौकरी कर रहे हो तो उसमें उन्नति के मार्ग खुलेंगे, प्रमोशन के मार्ग खुलेंगे, बॉस उच्च अधिकारी का सहयोग मिलेगा, व्यापार में वृद्धि होगी। लेकिन अगर पार्टनरशिप में व्यापार कर रहे हो तो पार्टनर पर थोड़ा आंख खोल करके रखिएगा, आंख बंद करके विश्वास मत करिएगा। आपको यह जो शुक्र देवता का परिवर्तन है बेनिफिशियल रिजल्ट देने वाला है। अगर वैवाहिक जीवन को छोड़ दें तो बाकी सभी क्षेत्रों में लाभदायक स्थिति बनते हुए दिखाई पड़ेंगी, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। आप लग्नेश के लिए शनि मंदिर में जा कर के एक दीपक जलाइए शनिवार शनिवार, और साथ ही साथ यथाशक्ति शुक्र देव के भी मंत्रों का आप थोड़ा बहुत जप कर लें, इकतीस इक्यावन बार जितना आपसे हो सके, तो आपके लिए स्थिति और भी अच्छी बनती हुई चली जाएंगी।
अब बात कर लेते हैं राशियों के क्रम में अंतिम राशि मीन की। तो मीन राशि में यह जो गोचर बनने जा रहा है यह बहुत अच्छा दिखाई नहीं पड़ रहा है, क्योंकि द्वितीयेश मंगल छठे भाव में है और वहीं पर अष्टमेश शुक्र भी बैठने जा रहे हैं। इसका मतलब ये रहा विपरीत योग तो बनेगा, लेकिन थोड़ी बहुत हो सकता है परेशानियों का आपको सामना करना पड़े। इस समय शत्रु आपके बढ़ेंगे, ये ध्यान रखिएगा। वो अलग मैटर है कि वो आपका कुछ कर नहीं पाएंगे क्योंकि मंगल साथ में रहेंगे, लेकिन इस पीरियड में एक सावधानी आपको ज़रूर रखनी चाहिए कि अगर आप कर्ज लेने के मूड में हैं तो गलती से भैया कर्जा वर्जा मत लीजिएगा और ना अपना पैसा किसी को दीजिएगा, क्योंकि अगर कर्जा ले लोगे तो चुकाने में छींके आ जाएंगी और दे दोगे तो वापस पाने की उम्मीद मत करिए बैठिएगा। तो आपके लिए भी यह गोचर सो सो है, बहुत गड़बड़ नहीं है, बहुत अच्छा नहीं है। आपके लिए तो सर्वोत्तम उपाय एक ही है कि गुरुदेव बृहस्पति के मंत्रों का अधिक से अधिक आप जप करें ताकि स्थिति आपके लिए लाभप्रद साबित हो। कल मिलेंगे, मयंक त्रिपाठी को अनुमति दीजिए। नमस्कार।